कोरोना काल से ही लोगों में इम्यूनिटी पावर बढ़ानी को लेकर जागरुकता आ गई है। साथ ही लोग अब अपने स्वास्त को लेकर जागरुक होते दिख रहे हैं। सुबह की एक्ससाइज और कसरत अब लोगों की आदत बन गई है। इतना ही नहीं सालों से जो साइकल विलुप्त हो गई थी अब स्तर को परधिक मात्रा में दिखने लगी है। सबसे पहले तो जय जोहार, जय शेटिसगाड अभी 21 साल हो गए है, शेटिसगाड को बने हुए हमारे और उसका सेलिब्रेशन हम लोग कर रहे हैं। और एक बढ़ावा भी दे रहे हैं, इस राइडिंग को पैट्रोल बहुत महेंगा है, लेकिन हम इस सबसे कैसे उबरें और अपने आपको कैसे फिट रहे हैं। सिर्फ यह है हमारा और लोगों को नए लोगों को जोड़े हैं। अभी तो बिलासपूर में मेरे को ऐसा लग रहे है कि शतिसगाड में सबसे अच्छा राइडिंग क्लब है हमारा बी आरसी और लोग जूडते जा रहे हैं, जूडते जा रहे हैं, हम लोग का कारवा होता जा रहा है, एक बार राइडिंग चालू करेंगे तो स्वास्त तो अपने यहां ठीक होता जाएगा और सभी को देखिए, फिटनेस के प्रती जागरूख होते जा रहे हैं, मैं चाहूंगा कि ब्यार्सी से आप जरूर जूड़े, बे साइकल को सब चलाना भूल गे थ इसमें, यहनुने 600 किलमेट राइड मारी हुई है, 200 मारी हुई है, और सब मोटीवेट करते हैं को, हम भी से लिए राइड चलू किये हैं, साइकल को लोग भूल गये थे, कोरोना काल में लोगों ने फिर साइकल चलाना चलू कि अपने इपने बूस्ट की, और साइकल करना स स्वास्ट के प्रती जागरुपता फैलाने का काम युवावर्ग कर रहे हैं, ऐसे में विलासपूर में लगभग 80 लोगों का ग्रूप है, जो साइकलिंग करता है, इस ग्रूप ने राज्योसफ के मौके पर 21 किलो मीटर साइकलिंग कर जन जागरुपता फैलाई सबसे पहले तो सबको जय जोहार, आज 36 किलो मेटर की राइड कर रहे हैं, जो की बिलासपूर राइडिंग कलब और हमारे दो स्पॉंसर हैं, जैसे रोहरा साइकल और कृष्णा मोबाइल की तरफ से ये पुरा इवेंट कर आए जा रहा है, जय जोहार, जय चाथिजगर। सबसे बिलासपूर के युवावर्ग अब साइकलिंग की और अपना ध्याना कर शित कर रहे हैं, युवावर्ग के द्वारा साइकलिंग करने से जहां यह फैशन ट्रेंड कर रहा है, तो वहीं साइकलिंग के प्रतील लोगों के क्रेज को देखते हुए, साइकल की कीमत में भी इजाफा देखा गया है। जहां पहले 5000 से 7000 रुपे कीमत की साइकल मिलती थी, वहीं अब यह साइकल नए मॉडल में और नए तकनीक के साथ कीमत में बढ़ोतरी के साथ मिल रही है। मुहमद सुलेमान खान, ETV भारत, 36 कड़ जहाँ किया है। जहाँ किया है। झाल झाल